सो गुड मॉर्निंग गाइस और आपके CRACK EXAM चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में 31 मई के Important current affairs को हम लोग कवर करते हैं। तो देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, हाल ही में एनआरआई ग्राहकों को ऑनलाइन खाता खोलने की सुविधा देने वाला पहला लघु वित्त बैंक यानी कि स्मॉल फाइनेंस बैंक कौन सा बन गया? तो आंसर होगा इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक। तो अब मतलब एनआरआई ऑनलाइन अपना अकाउंट खोल सकते हैं और ऐसी सुविधा देने वाला पहला स्मॉल फाइनेंस बैंक बन गया कौन सा? इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक। और इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक से आपको याद आता होगा, अभी इसने महिलाओं के लिए ईवा नाम से एक बचत खाता सेविंग अकाउंट लॉन्च किया था और इसमें महिलाओं को उनकी सेविंग के ऊपर सात प्रतिशत का ब्याज मिलेगा ऐसा बोला गया था और इसके लिए उन्होंने स्मृति मंधाना को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। बाकी उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक, इसने भी महिलाओं के लिए एक सेविंग अकाउंट शुरू किया था जिसका नाम रखा था गरिमा। और जन स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात करेंगे तो इसने आई चूज माई नंबर नाम से एक नया फीचर शुरू किया और इसमें बोला गया था कि जो भी आपका अकाउंट नंबर होगा और उस अकाउंट नंबर के लास्ट के जो टेन डिजिट होंगे वो आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हो। और वैसे आपको याद होगा आरबीआई ने श्यामल गोपीनाथ कमेटी बनाई थी और काम क्या था उसका? उसका काम यह था कि अगर आपको स्मॉल फाइनेंस बैंक खोलना है तो आप आवेदन करिए और उस आवेदन की समीक्षा करेगी ये कमेटी। अच्छा, इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर कहां पर है? चेन्नई में है। इसकी स्थापना हुई थी 2016 में और इसके वर्तमान में एमडी सीईओ वासुदेवन पीएन है। चेयरमैन है अरुण रामनाथन। बढ़ते हैं आगे। और हाँ गाइस देखिए, इंडिया के टॉप बैंक एडुकेटर्स एक बार फिर अनअकैडमी पर आपके लिए ला रहे हैं ढेर सारी FREE CLASSES। तो अनअकैडमी की हर क्लास कंडक्ट की जाती है आपके बैंक की हर परीक्षा की तैयारी को और भी ज़्यादा मजबूत करने के लिए। और ये सारी FREE CLASSES आपको मिलेंगी अनअकैडमी पर, जहां पर आप अपने फेवरेट टीचर के साथ अपने घर से अपने पर्सनल शेड्यूल के हिसाब से पढ़ सकते हैं। और अनअकैडमी की हर क्लास आप लाइव नहीं तो बाद में रिकॉर्डेड सेशन के द्वारा भी अटेंड कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो क्लास को डाउनलोड करके ऑफलाइन भी देख सकते हैं। और आप लाइव क्लास में आस्क अ डाउट फीचर के द्वारा टीचर से अपने डाउट भी क्लियर करवा सकते हैं। और आप लाइव क्विजेज और टेस्ट सेशन भी अटेंड कर सकते हैं, जहां पर आपको अपनी लाइव रैंकिंग भी देखने को मिलेगी। और अनअकैडमी पर टोटल बारह भाषाओं में क्लासेस कंडक्ट होती है, तो आप अपनी फेवरेट भाषा में क्लास अटेंड कर सकते हैं। आप अपने टीचर के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं, लाइव पोल में पार्ट ले सकते हैं और ये सभी फीचर आपको मिलेंगे एक ही प्लेटफॉर्म पर, एक ही सब्सक्रिप्शन के साथ। तो आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी पर और इन सभी बेनिफिट्स का लाभ उठाइए। और हाँ देखिए, अगर आप मेरा कोड जो कि है CRACKEXAM10 यूज़ करते हैं तो आपको एडिशनल टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलता है। तो आपको इन सभी क्लासेस के जो लिंक हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहां जाकर के आप इन सब का बेनिफिट उठा सकते हैं। अभी हम बढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए हाल ही में राष्ट्रीय जांच एजेंसी के महानिदेशक कौन बन गए हैं? तो आंसर होगा कुलदीप सिंह। और कुलदीप सिंह ये कौन है? ये सीआरपीएफ के डायरेक्टर जनरल है और अभी इन्हीं को नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के डायरेक्टर जनरल का एडिशनल चार्जेस अतिरिक्त प्रभार दिया गया है और ये स्थान लेंगे वाईसी मोदी का जो अभी रिटायर्ड हो गए। बाकी जगजीत पवाड़िया अभी इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड की ये अध्यक्ष बनी है और इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड से याद रख लो इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, वियना ऑस्ट्रिया में है। बाकी अशोक कुमार अभी टोक्यो ओलंपिक में कुश्ती में अंपायरिंग करने वाले एकमात्र भारतीय रेफरी बने हैं ये ये इंपॉर्टेंट नाम है। बाकी प्रफुल्ल चंद्र पंत राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के अध्यक्ष बने ये। बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना की घोषणा की है? तो आंसर होगा असम ने। तो अभी असम सरकार ने कोविड 19 के कारण अपने माता पिता को खोने वाले बच्चों के कल्याण के लिए मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना को शुरू करने की घोषणा की है। तो इस योजना में होगा क्या, ऐसे बच्चों को जिन्होंने अपने माता पिता को खो दिया कोरोना के कारण, उन बच्चों को हर महीने पैंतीस सौ रुपये की छात्रवृत्ति मिलेगी। उसके अलावा बच्चों को मुफ्त में कंप्यूटर और व्यावसायिक प्रशिक्षण यानी कि ट्रेनिंग भी दी जाएगी। और जो बालिकाएं होंगी उनको उनकी शादी के समय पचास हजार रुपये और एक तोला सोना दिया जाएगा इस योजना के अंतर्गत। योजना का नाम याद रखना मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना, जिसको शुरू किया असम की सरकार ने। वैसे अभी हरियाणा ने संजीवनी परियोजना शुरू की थी, राजस्थान ने चिरंजीवी योजना शुरू की थी और मध्य प्रदेश ने अनुका नियुक्ति योजना शुरू की थी। लेकिन यह बात हो रही है असम की, तो ये रहा मैप में असम। तो देखो असम की कैपिटल क्या है, दिसपुर है। और मुख्यमंत्री अभी नए बने हैं हिमंत बिस्वा शर्मा, गवर्नर है जगदीश मुखी। अच्छा वैसे अभी असम की पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? अजंता नियोग बनी है। और इसी के साथ ये पूर्वोत्तर राज्य में किसी भी राज्य की पहली महिला वित्त मंत्री है। और अभी याद रखना ऑनलाइन बाढ़ रिपोर्टिंग सिस्टम को शुरू करने वाला पहला राज्य बन गया असम। देखो एक सतरिया, ये पूछा जाता है एग्जाम में, सतरिया ये कहाँ का क्लासिकल डांस है? याद रखना असम का है। वैसे बिहू नृत्य भी इंपॉर्टेंट है और एक और है बगरुम्बा नृत्य, ये भी असम का है। अभी आपको याद होगा असम के मछुआरे समुदायों की छह युवा लड़कियों ने जल कुंभी से बायोडिग्रेडेबल मैट बनाई थी, जिसको नाम दिया था मूरहन योगा मैट। उसके अलावा पूर्वोत्तर भारत का पहला कौशल विश्वविद्यालय, इसकी नींव की नींव रखी गई असम में, असम के दर्रांग जिले में। मोइत्र योजना यहाँ पे शुरू हुई थी, M O I T R I Moitri योजना। यहीं पे ही भ्रमण सारथी योजना भी शुरू हुई थी। महिलाओं और बुजुर्गों को मुफ्त बस सेवा देने की योजना है ये। अभी असम के तेजपुर लीची को जीआई टैग भी मिला था। उसके अलावा असम के सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहे थे तरुण गोगोई, उनका भी निधन हो गया। तरुण गोगोई को याद रखना इस साल पद्म भूषण पुरस्कार के लिए चुना गया था। और पद्म भूषण वैसे टोटल कितने लोगों को मिला? दस लोगों को। पद्म विभूषण मिला था सात को और पद्मश्री एक सौ दो को, ये भी ध्यान रखना। और यहीं की ही पहली और एकमात्र महिला मुख्यमंत्री थी सैयदा अनवरा तैमूर, इनका भी निधन हो गया वैसे अभी। अच्छा, उसके अलावा याद रखना जो पोबा रिजर्व फॉरेस्ट है उसको अपग्रेड किया जाएगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, और यहीं पे देहिंग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसे अपग्रेड किया जाएगा नेशनल पार्क में। यहीं पे आपको काजीरंगा नेशनल पार्क भी मिक्सिंग वाले गेंडों के लिए फेमस है। यहीं पे आपको नामेरी नेशनल पार्क मिलेगा, मानस नेशनल पार्क मिलेगा, Dibru Saikhowa national park, Orang national park आपको यहाँ पे मिलेगा। और भारत का सबसे लंबा पुल भूपेन हजारिका, वो भी यहीं पर है, लोहित नदी पर बना हुआ है, जिसकी लंबाई है 9.15 किलोमीटर। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किस मंत्रालय ने युवा योजना को शुरू किया है? तो आंसर होगा शिक्षा मंत्रालय ने। तो अभी हमारा जो शिक्षा मंत्रालय है उसने युवा लेखकों को सलाह देने के लिए युवा योजना को शुरू किया है। तो इसमें 30 साल से कम आयु के जो युवा लेखक हैं उनको प्रशिक्षित किया जाएगा, ट्रेनिंग दी जाएगी। यहाँ पे युवा का मतलब होता है young, upcoming and versatile authors. अच्छा, शिक्षा मंत्री कौन है हमारे? रमेश पोखरियाल निशंक है, जिनका निर्वाचन क्षेत्र कॉन्स्टिट्यूएंसी है हरिद्वार। पहले ये मानव संसाधन मंत्री हुआ करते थे, फिर बाद में कस्तूरी रंगन समिति नई एजुकेशन पॉलिसी लेकर के आई और इसका नाम एजुकेशन मिनिस्ट्री कर दिया गया। अच्छा, रमेश पोखरियाल निशंक से आपको याद आता होगा, इन्हें अभी कनाडा का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भी मिला था, जिसे साहित्य गौरव सम्मान कहते हैं। और अभी इस साल का अंतरराष्ट्रीय अजेय स्वर्ण पदक यानी कि इंटरनेशनल इनविंसिबल गोल्ड मेडल भी इनको मिला था। और ये किस राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके थे तो आप बता ही दोगे, उत्तराखंड के। वैसे भी पंचायती राज मंत्रालय ने स्वामित्व योजना को शुरू किया था, ये भी ध्यान रखना। पढ़ते आगे। अच्छा बताइए अभी हाल ही में आ, किसे संयुक्त राष्ट्र की जंगली जानवरों की प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण संबंधी संधि के राजदूत पद से हटा दिया गया? तो आंसर होगा रणदीप हुड्डा को। एक्चुअली में रणदीप हुड्डा ने बहुजन समाज पार्टी की प्रमुख मायावती को लेकर के आपत्तिजनक टिप्पणी की थी, कब? 2012 में, जिसे अभी ट्विटर पर एक व्यक्ति ने शेयर किया।
और इसके बाद उनकी बहुत आलोचना हो रही है। और उसी के बाद उन्हें संयुक्त राष्ट्र ने जंगली जानवरों की प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण संबंधी संधि के राजदूत के पद से हटा दिया, यानी कि ambassador of conservation of migratory species of wild animal फरवरी 2020 में तीन सालों के लिए राजदूत नियुक्त किया गया था रणदीप हुड्डा। अच्छा, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की बात हुई ना, इसकी स्थापना कब हुई थी? 5 जून 1972 को। यही कारण है कि हम हर साल 5 जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाते हैं। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा नैरोबी, केन्या में। और केन्या से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछूं मैं आपसे, केन्या के अभी पहली महिला चीफ जस्टिस कौन बनी थी? तो याद रखना मार्था कूम। और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के प्रेसिडेंट है इंगर एंडरसन। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए द वेरी हंग्री कैटरपिलर नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा एरिक कार्ले। तो बच्चों की लोकप्रिय किताब है ये द वेरी हंग्री कैटरपिलर और इसके जो लेखक है एरिक कार्ले, अभी इनका निधन हो गया है। ये 91 वर्ष के थे। और ये जो किताब है जो इन्होंने लिखी है जिसका नाम है द वेरी हंग्री कैटरपिलर, ये दुनिया में सबसे ज्यादा बिकने वाली किताबों में से एक है। ये पहली बार 1969 में प्रकाशित हुई थी और अब तक इसका 70 से ज्यादा भाषाओं में अनुवाद हो चुका है। तो एरिक कार्ले की इस बुक का नाम याद रखना आप। बाकी कल्कि करंत, ये बॉलीवुड एक्ट्रेस है, अभी एलिफेंट इन द वॉम्ब नाम की बुक को लिखा। प्रीति मोहन सिंह, अभी Sikkim a history of intrigue and alliance नाम की बुक को लिखा। बाकी Shakoor Rather life in the clock tower valley नाम की बुक को इन्होंने लिखा था। फिर बताइए अभी हाल ही में किसने बेलग्रेड ओपन का खिताब जीत लिया? तो आंसर होगा नोवाक जोकोविच ने। तो टेनिस के नंबर वन प्लेयर नोवाक जोकोविच ने सर्बिया में स्लोवाकिया के एलेक्स मोल्कन को हरा करके बेलग्रेड ओपन का खिताब जीत लिया है। नोवाक जोकोविच ये सर्बिया के ही प्लेयर है। और इस साल का जो ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ था ना, उसमें मेन सिंगल का टाइटल इन्होंने ही जीता था, जबकि वुमेन सिंगल का टाइटल जीता था नाओमी ओसाका ने, जो कि जापान की प्लेयर है। बाकी राफेल नडाल, ये नाम इंपॉर्टेंट रहेगा। ये कहाँ के प्लेयर है पहले तो ये बताओ, ये स्पेन के टेनिस प्लेयर है। किंग ऑफ क्ले कोर्ट भी इनको कहा जाता है। अभी इटालियन ओपन 2021 का खिताब जीता था इन्होंने, और अभी बारहवीं बार बार्सिलोना ओपन टाइटल भी इन्होंने ही जीता था। उसके अलावा Laureus world sportsman of the year 2021 इनको चुना गया। अभी अलेक्जेंडर ज्वेरेव की बात करेंगे तो ये जर्मनी के टेनिस प्लेयर है प्लेयर हैं। अभी पुरुषों में मैड्रिड ओपन 2021 का खिताब इन्होंने जीता था और महिलाओं में एरिना सबालेंका ने, ये बेलारूस की प्लेयर हैं एरिना सबालेंका। देखो, जब भी टेनिस की बात आती है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताता हूँ कि टेनिस के चार ग्रैंड स्लैम होते हैं एक साल में, Australian Open, French Open, Wimbledon Open और यूएस ओपन। यहाँ से प्रश्न ऐसे बन जाता है कि कौन सा किस कोर्ट पे खेला जाता है, तो पहला और लास्ट वाला यह हार्ड कोर्ट पे होता है, फ्रेंच ओपन क्ले कोर्ट पे होता है और तीसरा वाला यानी कि विंबलडन होता है किस पे, ग्रास कोर्ट पे। और विंबलडन इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि एक अच्छा क्वेश्चन बन रहा है यहाँ से कि लास्ट ईयर 2020 में कौन सा ग्रैंड स्लैम नहीं खेला गया था, तो विंबलडन नहीं खेला गया था, तो ये ध्यान रखना आप। बढ़ते आगे। फिर बताइए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने बाल सेवा योजना को शुरू किया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश ने। तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने कोविड महामारी के कारण अपने माता पिता को खोने वाले बच्चों के लिए ये बाल सेवा योजना को शुरू किया है। इसमें राज्य सरकार ऐसे बच्चों को चार हजार रुपये हर महीने की वित्तीय सहायता देगी। उसके अलावा बालिकाओं की शादी के लिए एक लाख एक हजार रुपये भी देगी। साथ ही में ऐसे बच्चों को सरकार लैपटॉप और टैबलेट भी देगी। अच्छा, अभी गुजरात सरकार ने भी इसी नाम से एक योजना शुरू की है, जिसमें वो 18 साल की उम्र तक हर महीने चार हजार रुपये देगी बच्चों को और 18 से 21 साल तक के बच्चों को छह हजार रुपये दिए जाएंगे। और अभी इसी मकसद से काफ़ी और राज्यों ने भी अपनी अपनी योजनाएं शुरू की है, जैसे कि मध्य प्रदेश ने मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन अनुकंपा नियुक्ति योजना शुरू की, जिसमें बोला गया था कि सरकारी जो कर्मचारी होते हैं अगर उनका निधन हो जाता है तो उनके परिवारों को पाँच लाख रुपए और उनके परिवार के किसी एक सदस्य को अनुकंपा नियुक्ति दी जाएगी। और दिल्ली सरकार ने बोला कि कोविड नाइन्टीन से परिवार के अगर किसी सदस्य की मृत्यु हो जाती है तो परिवार को पचास हज़ार रुपये की आर्थिक मदद दी जाएगी और कमाऊ व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो परिवार को पच्चीस सौ रुपये महीने की पेंशन शुरू हो जाएगी। छत्तीसगढ़ सरकार ने महतारी दुलार योजना शुरू की थी, जिसमें बोला गया था कि बच्चों के अगर माता पिता की मृत्यु हो जाती है कोविड नाइन्टीन के कारण तो ऐसे बच्चों को जिन जो एक से आठवीं कक्षा तक पढ़ते हैं उनको हर महीने पाँच सौ रुपये मिलेंगे और नवीं से बारहवीं कक्षा तक के बच्चों को हज़ार रुपये दिए जाएंगे। उसके अलावा उत्तराखंड सरकार ने भी अभी मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना शुरू की थी, उसमें भी यही बोला गया था कि ऐसे बच्चे जो अनाथ हो गए हैं कोविड नाइन्टीन के कारण, तो इसमें बच्चों को 21 वर्ष तक तीन हजार रुपये हर महीने मिलेंगे और साथ में पाँच प्रतिशत सरकारी नौकरी में आरक्षण भी मिलेगा। तो ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने अभिभावक मंत्रियों की नियुक्ति की है, यानी कि गार्जियंस मिनिस्टर्स सिस्टम्स को लॉन्च किया? तो आंसर होगा असम सरकार ने। एक्चुअली में असम में टोटल 34 डिस्ट्रिक्ट्स है, तो 34 डिस्ट्रिक्ट्स के लिए 13 मिनिस्टर्स की कमेटी बनाई गई है और इन 13 मिनिस्टर्स को हर डिस्ट्रिक्ट का गार्जियन अपॉइंट किया गया है। मतलब अब 13 तो 34 में एक एक जाएंगे नहीं, मतलब इसमें से कुछ मिनिस्टर को 3, किसी को 2 डिस्ट्रिक्ट की जिम्मेदारी सौंपी गई है। तो अब इन मिनिस्टर्स की ये रेस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि ये अपने अपने डिस्ट्रिक्ट को संभालें और वहां पर डेवलपमेंट करें। मतलब सरकार, राज्य सरकार जो भी योजना लेकर के आती है, इनकी जिम्मेदारी होगी वो अपने अपने डिस्ट्रिक्ट में उसे सही तरीके से शुरू करें ताकि लोगों को उसका फायदा मिल सके। मतलब ओवरऑल इसका उद्देश्य यही है, तेजी से डेवलपमेंट होना चाहिए सभी डिस्ट्रिक्ट्स में। और ये है गार्जियंस मिनिस्टर्स सिस्टम, मतलब हर एक जिले का गार्जियन किसी को बना दिया गया है। अभी केरल सरकार ने स्मार्ट किचन योजना शुरू की थी, मध्य प्रदेश ने अभी अंकुर योजना शुरू की और कर्नाटक ने आकांक्षा पोर्टल लॉन्च किया था। बाकी असम के बारे में हम पीछे पढ़ चुके हैं, तो अभी बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, भारत की सबसे बड़ी रिक्लाइनिंग बुद्ध की प्रतिमा को किस स्थान पर स्थापित किया जाएगा? तो आंसर होगा बोधगया। रिक्लाइनिंग मतलब क्या होता है? लेटे हुए। आपने भगवान बुद्ध की ये प्रतिमा जरूर देखी होगी। अभी तो ये बन रही है जिसमें भगवान बुद्ध इस मुद्रा में लेटे हुए हैं। तो ये जो मुद्रा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में जब भगवान बुद्ध ने अपने प्राण त्यागे थे तो उससे पहले वो इसी मुद्रा में लेटे हुए थे। और ये जो मुद्रा है इनके परिनिर्वाण को दिखाती है, जो जो कहते हैं ना कि ब्रह्मांड में समा जाना, उस पोजीशन को दिखाती है। तो अब इस प्रतिमा को बोध गया में स्थापित किया जाएगा। और अभी भगवान बुद्ध से एक और पॉइंट बताऊं कि कर्नाटक के उडुपी जिले में भी बुद्ध की एक लघु मूर्ति मिली थी। अच्छा, भगवान बुद्ध से कुछ क्वेश्चंस मैं आपको बताता हूं। अगर यहाँ से कभी एग्जाम में क्वेश्चंस आता है तो शायद यहाँ से आपसे पूछा जाए, जैसे कि महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पे हुई थी? तो पीपल के पेड़ के नीचे हुई थी, निरपना तट पर। और भगवान बुद्ध यानी कि सिद्धार्थ का जन्म कहाँ पे हुआ था? लुम्बिनी, नेपाल में हुआ था। अच्छा, सिद्धार्थ के द्वारा उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह त्याग को क्या कहा जाता है? महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है, महाभिनिष्क्रमण। और धम्म चक्र प्रवर्तन किस घटना को कहते हैं? तो सारनाथ वाराणसी में जो उन्होंने पहला उपदेश दिया था उसे ही धम्म चक्र कहते हैं। और मैंने आपको बताया महापरिनिर्वाण यानी कि निधन बोल दीजिए या मोक्ष की प्राप्ति की जो घटना थी वो कहाँ पे हुई थी? कुशीनगर यूपी में हुई थी। और कुशीनगर में तो आप जानते हो पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी भी बन रही है। और अभी कुशीनगर का जो एयरपोर्ट है उसे इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा भी दे दिया गया है। अच्छा, बौद्ध धर्म के पूजा स्थलों को क्या कहा जाता है? स्तूप कहा जाता है। और बौद्ध धर्म ये किन दो भागों में विभाजित हुआ? महायान और हीनयान। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, मैंने आपको बताया, इनको ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
फिर बताइए हाल ही में किसने द स्पिरिचुअल सीईओ नाम की बुक को लिखा है? तो आंसर होगा एस प्रकाश ने। बाकी Aditya Gupta seven lessons from Everest नाम की बुक को लिखा था, अमिताभ घोष लिविंग माउंटेन नाम की बुक को लिखा और नीना गुप्ता ये बॉलीवुड एक्ट्रेस हैं, अभी इनकी आत्मकथा आ रही है जिसका नाम है सच कहूं तो, तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए बार्कलेज इसने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत के जीडीपी ग्रोथ रेट कितना रहने का अनुमान लगाया? तो 9.2 परसेंट। बार्कलेज ये ब्रिटेन का एक बैंक है और इसने अनुमान लगाया है कि वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की जो जीडीपी ग्रोथ रेट है वो 9.2 परसेंट रह सकती है। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था अभी हाल ही में किस भारतीय को 2020 का अंतर्राष्ट्रीय ईएनआई पुरस्कार मिला है? तो आंसर होगा सी एन आर राव को। और इस अवार्ड को एनर्जी फ्रंटियर अवार्ड भी कहा जाता है और एनर्जी रिसर्च का नोबेल पुरस्कार भी इसे माना जाता है। ये मिला सी एन आर राव को। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज अगर सेशन अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में इसको शेयर ज़रूर करना है।